सो हेलो गाइज, कैसे I hope कि आप अच्छे होंगे। तो गाइज आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज का ये वीडियो बिना स्किप के शुरू से लेके एंड तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिलेगा। जैसा कि गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे पास एक फ़ोन रिपेयर होने के लिए आया हुआ है। फिलहाल ये मोबाइल बिल्कुल डेड कंडीशन में है, तो स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और जो भी प्रॉब्लम है उसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे और फ़ोन को ऑन करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम फ़ोन को यूएसबी चार्जर पर कनेक्ट करके देखते हैं कि फ़ोन ऑन होता है या फिर नहीं होता और कितना एम्पियर ये कंज्यूम कर रहा है। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, फोन को मैंने जैसे ही यूएसबी चार्जर के अंदर कनेक्ट किया तो यूएसबी चार्जर पे कोई भी एम्पियर यहाँ पे कंज्यूम नहीं कर रहा है, बिल्कुल जीरो जीरो एम्पियर ये कंज्यूम कर रहा है। इसका मतलब ये हो सकता है कि फोन का या तो चार्जिंग सॉकेट खराब है या फिर फोन की चार्जिंग आईसी है उसमें प्रॉब्लम हो सकता है या फिर फोन के अंदर Shorting भी हो सकती है। ये जो कंडीशन है ये फोन के अंदर बन सकती है। तो आगे अपन इसको अच्छे से चेक करेंगे और जो भी प्रॉब्लम आ रही है उसको स्टेप बाय स्टेप चेक करके उसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे और कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे। तो गाइज इस वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है। और आने वाले अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए गाइस आप हमारे इस channel को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी कोई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन आपको कंटिन्यू मिलता रहे और आप अपनी शॉप पर बैठ के फ्री में मोबाइल रिपेयरिंग सीख के पैसे कमाते रहें। तो चलिए गाइज फटाफट से मैं फ़ोन को ओपन कर ले रहा हूँ और उसके बाद इसका जो मदरबोर्ड है उसको बाहर निकाल के मैं आपको चेक करवाता हूँ कि फ़ोन के अंदर कहाँ कहाँ पे काम हुआ है। क्योंकि गाइज सबसे पहले किसी भी मदरबोर्ड पे काम करने से पहले आई स्कैनिंग ज़रूरी होता है, मैंने आपको कई बार बताया। तो सबसे पहले गाइज हम फ़ोन को चेक करेंगे कि कहाँ कहाँ पे काम हुआ है और उसके बाद अपन इस फ़ोन को चेक करना स्टार्ट करेंगे और जो भी प्रॉब्लम है उसको स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे और उसके बाद रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। तो इस वीडियो से कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ तो नया सीखने को मिलने वाला है, तो वीडियो के साथ में एंड तक जरूर बने रहना गाइज। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसका जो मदरबोर्ड है उसको बाहर निकाल लिया है, पीसीबी को मैंने यहाँ पे बाहर निकाल लिया है। तो इसका जो चार्जिंग सॉकेट है वो मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि ऑलरेडी यहाँ पे चेंज है, तो इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, किसी टेक्नीशियन भाई ने इसको चेंज कर दिया है। इसके अलावा अगर आप अपन यहाँ पे बोर्ड में देखें तो यहाँ पे इसकी चार्जिंग आईसी जो लगी हुई है इसका जो पतरा है ऊपर का वो भी निकाला गया है। बाकी बोर्ड में मुझे नहीं लगता कि कहीं पर भी काम हुआ है। तो सबसे पहले गाइस फ़ोन की जो Shorting है उसको चेक कर ले रहे हैं कि फ़ोन के अंदर Shorting है या फिर नहीं है, ठीक है। उसके बाद अपन आगे का जो भी काम है वो करेंगे। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं एक साइड की रीडिंग यहाँ पे 400 प्लस आ रही है, यहाँ पे 250 से 600 650 के आसपास होनी चाहिए, बिल्कुल ओके कंडीशन यहाँ पे आ रही है। दूसरी साइड की जो रीडिंग है वो गाइस आप यहाँ पे देख सक देख सकते हैं लगभग लगभग 2000 के आसपास आ रही है। ये गाइज यहाँ पे या तो ओएल आना चाहिए या फिर 1000 प्लस होना चाहिए, ऐसी कंडीशन अगर बन रही है तो ये ओके कंडीशन मानी जाती है, ठीक है। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं इस साइड की जो रीडिंग है वो 1000 प्लस है, उस साइड की रीडिंग है वो 400 प्लस है। तो गाइज इसका मतलब है कि फ़ोन के अंदर we bat की जो लाइन है वो ओके कंडीशन में, इसमें Shorting नहीं है। तो अब अपन यहाँ पे गाइज इसका जो नीचे का चार्जिंग सॉकेट है उसको भी चेक कर ले रहे हैं कि ये ओके है या फिर नहीं है, इससे वोल्टेज आउट हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि नया चार्जिंग सॉकेट लगाने पर भी इसके अंदर प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं चेक कर पा रहा हूँ कि यहाँ पे पाँच वोल्टेज यहाँ पे चार्जिंग का जो सॉकेट है उससे आउट हो रहा है और बैटरी कनेक्टर पे अगर अपन यहाँ पे चेक करें तो यहाँ पे कोई भी वोल्टेज अभी देखने को नहीं मिल रहा।
तो इसका मतलब ये है कि इसका चार्जिंग सॉकेट तो ओके है, दूसरी कोई प्रॉब्लम इसके अंदर हो सकती है। तो अपन गाइज इसको एक बार डीसी मशीन पे भी लगा के चेक करेंगे कि इसके अंदर Shorting है या फिर नहीं है, क्योंकि गाइज हमने we bat की लाइन को चेक किया है, प्राइमरी लाइन को हमने चेक किया है, सेकेंडरी लाइन अभी हमें चेक करेंगे। जब हम डीसी पे इसको कनेक्ट करेंगे तब हमें पता चलेगा कि सेकेंडरी लाइन में इसमें प्रॉब्लम है या फिर नहीं है। प्राइमरी लाइन सेकेंडरी लाइन के बारे में आपको नहीं पता है तो गाइज मैंने यहाँ पे ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है जिसमें मैंने आपको फर्स्ट प्राइमरी, सेकंड प्राइमरी और सेकेंडरी लाइन के बारे में ऑलरेडी बता के रखा हुआ है। तो आप चैनल पे वीडियो देखेंगे तो कंपोनेंट से रिलेटेड आपको वो वीडियो मिल जाएगा, तो उससे भी आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो गाइज आप यहाँ पे देख रखें, देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ब्लैक जो वायर है उसको ग्राउंड किया है और प्लस पे मैं अगर यहाँ पे प्लस टच कर पा रहा हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जीरो पॉइंट जीरो थ्री फाइव की जो ऑटो एम्पियर है वो हमें कंज्यूम देखने को मिल रही है। इसका मतलब यह है कि फ़ोन के अंदर कहीं ना कहीं Shorting तो है, इतना तो तय है कि इसके अंदर Shorting है जिसकी वजह से ये जो फ़ोन है वो ऑन नहीं हो पा रहा, ठीक है, जिसकी वजह से ये कोई भी एम्पियर यहाँ पे यूएसबी चार्जर पे कंज्यूम नहीं कर पा रहा। और अभी मैंने इसको अच्छे से लगा के चेक कर लिया है, आपको भी मैंने बिल्कुल लाइव दिखाया कि zero point zero three five की मतलब काफ़ी माइनर जो Shorting है वो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इतनी Shorting जब फ़ोन के अंदर होती है तो कोई भी जो कंपोनेंट है वो गाइज हीट नहीं करता। डायरेक्ट अगर आप बैटरी कनेक्टर पे वोल्टेज डालेंगे तब हमें सबसे पहले उस लाइन को चेक करना पड़ेगा जो लाइन शॉर्ट आ रही है, जिसके अंदर कोई कंपोनेंट शॉर्ट है, उस लाइन को अगर हम यहाँ पे फाइंड आउट कर लेते हैं तो उसके बाद हम Shorting को आसानी से निकाल सकते हैं। लेकिन पहले हमें उस लाइन को चेक करना पड़ेगा, एक एक जो कंपोनेंट है उसको चेक करना पड़ेगा। तो अभी गाइज ये we bat की लाइन पे कोई Shorting नहीं आ रही, तो सेकंड लाइन में कहीं ना कहीं Shorting हो सकती है, वीपीएच की लाइन में प्रॉब्लम हो सकती है। तो अपन यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप एक एक जो कंपोनेंट है उसको चेक करेंगे। सबसे पहले ये जो पतरा निकला हुआ है, जो चार्जिंग आईसी के अगल बगल में जो भी कंपोनेंट है इनको पहले चेक कर ले रहे हैं। ज़्यादातर Shorting यहीं से मिल जाती है, अगर यहीं से नहीं मिलती है तो आगे अपन यहाँ पे चेक करेंगे, ठीक है। तो गाइज सबसे पहले आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं इसकी जो ये कॉइल लगी हुई है इसके ऊपर अपन यहाँ पे रीडिंग चेक करेंगे। देखिए यहाँ पे अगर आप रीडिंग देखेंगे तो साढ़े तीन सौ प्लस आ रहा है, मतलब कि यहाँ पे Shorting तो नहीं है, कोई भी Shorting यहाँ पे इस कॉइल के ऊपर मुझे देखने को नहीं मिला, जैसा कि आप रीडिंग के अंदर देख रहे हैं। तो यहाँ पे सभी जो कंपोनेंट है उनको अपन एक बार चेक कर ले रहे हैं। कोई भी कंपोनेंट अगर यहाँ पे बीप करता हुआ मिलता है या फिर उसकी रीडिंग डाउन मिलती है तो कहीं ना कहीं हमें पता चल जाएगा कि इस लाइन में प्रॉब्लम है। तो फिर हम यहाँ पे डिसाइड करेंगे कि वोल्टेज हमें कहाँ पे डालना है। तो एक बार वीपीएच की जो लाइन है इसको मैं चेक कर लेता हूँ। कई बार ऐसा होता है कि वीपीएच की जो लाइन होती है उसके अंदर Shorting नहीं दिखाता, लेकिन Shorting होता है, ठीक है। तो अभी मैं टच करके इसको देख पा रहा हूँ, ये देखिए टच मैंने जैसे ही किया तो यहाँ पे डीसी मशीन के अंदर ऑटो एम्पियर चल रही है। हालांकि इसके अंदर जीआर वैल्यू इसकी ओके आ रही है, लेकिन फिर भी ऑटो एम्पियर है, मतलब कि वीपीएच की जो लाइन है इसमें कहीं ना कहीं Shorting तो है, ठीक है। तो अभी गाइज अपन इसको आगे अच्छे से चेक करेंगे। जितने भी कंपोनेंट यहाँ पे लगे हुए हैं सबको चेक करेंगे। कोई भी एक कंपोनेंट अगर हमें ऐसा मिल गया जिसमें फुल Shorting आ रही है तो फिर हमें पता चल जाएगा कि हाँ यहाँ से Shorting आ रही है। अभी इसकी जो कॉइल है इस पर ऑटो एम्पियर तो कंज्यूम हो रहा है डायरेक्ट, पर अपन एक बार अच्छे से चेक कर लेते हैं, क्या पता कोई कंपोनेंट ऐसा हमें मिल जाए जो बिल्कुल शॉर्ट हो, तो उससे हमारा जो काम है वो थोड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है। तो अपन यहाँ पे अच्छे से चेक कर पा रहे हैं। एक एक जो कंपोनेंट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर दोनों साइड की रीडिंग यहाँ पे जीरो जीरो आती है तो इसका मतलब है कि वो लाइन शॉर्ट है। एक साइड यहाँ पे बीप करेगा मतलब जीरो जीरो रीडिंग, दूसरी साइड में यहाँ पे जी आर वैल्यू आएगी, ठीक है। तो अभी तक मुझे कोई भी कंपोनेंट यहाँ पे शॉर्ट नहीं दिखाई दे रहा है, तो उसको अच्छे से चेक कर पा रहा हूँ। ये देखिए गाइज, एक साइड की जो रीडिंग है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल डाउन आ रही है, और दूसरी साइड की रीडिंग भी यहाँ पे बिल्कुल डाउन। ये देखो एक कंपोनेंट हमें यहाँ पे मिल चुका है। देखिए इस साइड की जो रीडिंग है वो यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो तेरह की आ रही है, और दूसरी साइड की रीडिंग बिल्कुल जीरो जीरो, मतलब एक साइड ग्राउंड है और दूसरी साइड इसका प्लस था वो भी ग्राउंड हो गया है। तो ऐसे में मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं इस लाइन में प्रॉब्लम है, तो इसका जो चार्जिंग आईसी है वो भी ख़राब हो सकता है। ये देखो यहाँ पे भी Shorting आ रही है, मतलब दोनों कंपोनेंट यहाँ पे मतलब बीप कर रहे हैं। इसके अगल वाल अगल बगल में जो भी कंपोनेंट है उनको हमने चेक किया तो ये नहीं कर रहे हैं, सिर्फ ये दो कंपोनेंट यहाँ पे लगे हुए हैं जो कि कैपेसिटर टाइप के अंदर हैं, तो दोनों बीप कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं Shorting हो सकती है, लेकिन इस कॉइल पे नहीं है। तो एक बार अपन क्या करेंगे, इस पर रोजिन डालेंगे और कॉइल पे डायरेक्ट अपन यहाँ पे वोल्टेज डाल के देखेंगे, ठीक है। 4.2 वोल्टेज और 5 एम्पियर हम इस कॉइल पे इंजेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसके अंदर, ठीक है। ज़्यादा देर के लिए अपन यहाँ पे टच करके नहीं रखेंगे, ज़्यादा देर के लिए रखेंगे तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि दूसरी जगह पे फॉल्ट देखने को मिले, क्योंकि इस पर ऑटो एम्पियर कंज्यूम करा है, ये कंफर्म नहीं है कि लाइन मतलब कहाँ से शॉर्ट है, ठीक है। हमने दो कंपोनेंट यहाँ पे फाइंड आउट किया है और उसके बाद कॉइल पे एक बार डाल के देखेंगे, अगर कॉइल से काम नहीं बनता है तो फिर इन ये दो कंपोनेंट जो आपको यहाँ पे मैंने दिखाए हैं शॉर्ट कंडीशन में आ रहे हैं, इन पे वोल्टेज डालेंगे, ठीक है। वोल्टेज कितना डालेंगे तो आपको बता दूं कि लाइन के हिसाब से डालना होता है, ठीक है। अगर यहाँ पे वी बैट की जो लाइन है या फिर वी पी एच की लाइन है तो 4.2 वोल्टेज 5 एम्पियर आप डायरेक्ट डाल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले गाइज हम यहाँ पे हल्का सा जो वोल्टेज है वो अपन इस कॉइल पे डाल के देखेंगे। कॉइल से काम होता है तो ठीक है, वरना तो आगे अपन यहाँ पे कंपोनेंट पे डालेंगे, ठीक है। इस कॉइल पे हल्का सा मैं टच करके देखता हूँ कहाँ पे अपन यहाँ पे हीट कर पा रहा है। ये देखो गाइस, हल्का सा हीट मैंने यहाँ पे वोल्टेज टच किया और यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हैं तो बीच वाला जो कंपोनेंट है, देखिए आईसी के अगल आईसी के आगे का जो कंपोनेंट है वो यहाँ पे गाइज मुझे लगता है कि हीट हुआ है पहले, क्योंकि जो कंपोनेंट पहले हीट होगा उसमें कहीं ना कहीं प्रॉब्लम रहती है, क्योंकि स्पार्किंग वहीं पे हमें देखने को मिलती है। जब गाइज ये आपस में शॉर्ट हो जाता है तो यहाँ पे जो वोल्टेज है, जो करंट है, वो एक जगह पे जाके ग्राउंड जाता है, तो यहाँ पे गाइज स्पार्किंग देखने को मिलती है। तो एक बार फिर से अपन यहाँ पे कंफर्म कर ले रहे हैं, अगर यहाँ पे इसमें Shorting हुई तो इसको निकाल के चेक करेंगे। तो एक बार फिर से मैं कॉइल पे डालता हूँ। अब देखिए कॉइल पे डालने का फ़ायदा यही हुआ है कि डायरेक्ट हमें यहाँ पे Shorting मिल गई। अगर कॉइल पे डालने से यहाँ पे अगर ऑटो एम्पियर कंज्यूम नहीं करता तो डायरेक्ट हम यहाँ पे कंपोनेंट उन पे देखते हैं। अब देखो वी बैट के ऊपर देखो, वी बैट पे मैंने यहाँ पे टच किया, कोई भी यहाँ पे कंपोनेंट हीट नहीं हुआ। लेकिन आगे अगर मैंने यहाँ पे कॉइल पे, मतलब कि वी बैट की लाइन से आगे की जो वी पी एस लाइन बन रही है उस पर मैंने यहाँ पे डाला वोल्टेज तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक कंपोनेंट हीट हुआ है और ये बीच का जो कंपोनेंट है ये हीट हुआ है, ठीक है। तो एक बार अपन इसको निकाल के देखेंगे, अगर निकालने के बाद शॉर्टिंग निकलती है तो कहीं ना कहीं हमारा काम बन सकता है। अगर निकालने के बाद शॉर्टिंग नहीं निकल रही है तो फिर आगे भी देखना पड़ेगा। तो फटाक से मैं इस कंपोनेंट को निकाल ले रहा हूँ। निकालने के बाद इस कंपोनेंट को भी चेक करेंगे, ठीक है। अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो कहीं ना कहीं कुछ नया सीखने को तो मिल रहा है आपको, धीरे धीरे करके कुछ अच्छी चीज़ें मिल रही हैं। तो वीडियो को लाइक करो, वीडियो को लाइक नहीं करे अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करो, कमेंट करके बताओ कि ये वीडियो कैसा लग रहा है आपको, ठीक है। आने वाले टाइम में ऐसे और वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट करो, ठीक है। तो गाइज़ अभी मैंने इसका जो ये कंपोनेंट उसको निकाल दिया है। अब अपन एक बार रीडिंग चेक कर ले रहे हैं कि रीडिंग अगर इसकी ठीक हुई, जी आर वैल्यू अगर ठीक हुई तो फिर आगे का काम करेंगे, ठीक है। तो अपन यहाँ पे चेक कर पा रहे हैं, ये देखो भाई 400 की रीडिंग यहाँ पे आ चुकी है। पहले जीरो, बिल्कुल जीरो जीरो का जी आर था, अभी देखो 400 का जी आर आ चुका है। मतलब कि कहीं ना कहीं ये एक कंपोनेंट की वजह से ये प्रॉब्लम इसके अंदर आ रही थी। अब देखो कॉइल के ऊपर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे रीडिंग उतनी ही है, लेकिन ये शॉर्ट था, ये शॉर्ट था, आईसी से रिलेटेड ये शॉर्टिंग आ रही है। अब इस कंपोनेंट को एक बार चेक कर लेते हैं, दोनों साइड पे बीप नहीं आना चाहिए, तो एक बार चेक कर पा रहे हैं अच्छे से। देखो अभी तो कोई रीडिंग यहाँ पे नहीं आ रही, अभी आया रीडिंग इसके अंदर। ये देखो गाइस बिल्कुल zero point zero zero nine की यहाँ पे जो रीडिंग है वो देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल ये फुल फुल शॉर्ट के समान ही है, क्योंकि हो सकता है मल्टीमीटर में कुछ मतलब यहाँ पे डिजिट आगे पीछे हो सकते हैं, तो ये फुल शॉर्ट ही है, ठीक है। अगर यहाँ पे कुछ ज़्यादा रीडिंग आती है तो कहीं लीकेज कंडीशन ये माना जा सकता था, लेकिन अभी ये फुल शॉर्ट आ रहा है। मैंने आपको कंपोनेंट चेक करके भी दिखाया है। तो अभी गाइज अपन ने इसकी शॉर्टिंग तो निकाल ली है, अब अपन इसको एक बार ऑन करके भी देखेंगे अच्छे से। तो गाइज इस वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिल रहा है तो यार लाइक करो, और चैनल पे इतने सारे वीडियो डाल के रखे हुए हैं, अगर आप मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड काम करते हैं तो गाइज कहीं ना कहीं हमारे चैनल के ऊपर जितने भी वीडियो उनको देखना चाहिए, शेयर करना चाहिए, लाइक करना चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन भी करना चाहिए, ताकि जब भी वीडियो डालें तो उससे आपको फ्री में कुछ नया सीखने को मिले। फ्री में सीख के आप मोबाइल रिपेयरिंग कर सकते हैं और अपनी अर्निंग को डबल कर सकते हैं। अच्छे खासे जो पैसे हैं वो आप अपनी शॉप पे बैठ के पैसे कमा सकते हैं। तो फिर इससे बड़ी बात क्या हो सकती है आप लोगों के लिए। तो गाइज़ ये चीज़ें आप लोगों के लिए ही मैं कर रहा हूँ, कहीं ना कहीं इसमें आपका ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। तो गाइज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल के साथ में जुड़ जाइए और सभी के साथ में ग्रुप में इस वीडियो को और चैनल को मतलब शेयर कर दीजिए। आने वाले टाइम के अंदर गाइज़ इस चैनल से आपको काफ़ी कुछ फ्री में सीखने को मिलेगा, जो कि आप पैसे दे के भी नहीं सीख पाएंगे शायद, तो ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए अपन एक बार इसको यूएसबी चार्जर पे लगाते हैं, क्योंकि इसका जो पावर बटन है वो तो अभी मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि उसको देखना पड़ेगा, पीछे की साइड है, टच करना पड़ेगा। लो गाइस हमारी जो प्रॉब्लम थी वो कहीं ना कहीं सोल्व हो चुकी है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। अभी पहले इसके अंदर क्या था, पहले इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही थी डेड कंडीशन में, यूएसबी चार्जर पे नो एम्पियर कंज्यूम और बिल्कुल डेड कंडीशन। तो अभी चार्जिंग का लोगो आ गया है, कहीं ना कहीं बैटरी इसका डिस्चार्ज है, क्योंकि ये मतलब एकदम माइनर शॉर्टिंग था तो बैटरी डिस्चार्ज होना ही था। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोन के अंदर चार्जिंग लोगो आ गया है, तो थोड़ा टाइम लगेगा इसके अंदर इसको चार्ज होने में, उसके बाद मैं इसको आपको ऑन करके भी दिखा दूंगा।
तो गाइज वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार लाइक करो, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर करो ताकि आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिले। आप लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं और आप लोग लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, वीडियो को छोड़ के चले जाते हो, तो क्या ही बता सकते हैं। आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो गाइज वेरी नाइस लिख के आप कमेंट कीजिए, मुझे पता चलेगा कि आप लोगों ने यहाँ तक इस वीडियो को देखा है। आज की इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे।